दोस्तो इस वीडियो के अंदर हम यहां पे देखने वाले हैं कि यहां यह जो डेटाबेस के अंदर होता है, यह टेबल क्या होता है, साथी साथ फिल्ड्स क्या होते हैं, रिकॉर्ड क्या होता है, कॉलम क्या होता है, रो क्या होता है, यह सारा कुछ देखने वाले इस वीडि इस्टूडियो के अंदर हम database बनाते हैं साथी साथ table बनाते हैं उस table के अंदर हम अपने मर्जी के हिसाब से उसके अंदर columns बनाते हैं फिर उसके ऊपर हम constraint apply करते हैं तो यहां पे कुछ ऐसे basic से question हमारे सामने आते हैं कि यहां पे table या फिर जो database है उससे related जो कुछ terms हैं उनको ह यहां बोलते हैं और साथी साथ database के अंदर वो available किस form में होते हैं तो जैसे अगर सिर्फ एक database इसकी में बात कर लों यहां पे आप देख सकते हैं यह database menus के अंदर यहां पे दो database मैंने बना रखा है एक तो यह YouTube का और दूसरा एक project के लिए मैंने अलग से बना रखा है ठीक है row और जो column उस form में अगर हम data store करके रखते हैं तो वो हो गया table तो जैसे इस table का मैंने select star from TVL employee मैंने किया तो इस table के अंदर जितनी वी information यहां पे stored है वो सारी आपको यहां पे देखने को मिल रही है जिसमें यह सारी चीज़े आपको देखने को मिल लिए तो यह हो गया table अब इस table के अंदर columns किया होते हैं? तो जैसे यह देख सकते हैं employee id यह एक column हो गया, first name, last name यह सब अलग-लग करके यह column हो गया ऐसे ही यह जैसे यह first row होगा, table के अंदर जो records होते हैं, जैसे यह first row हो गया, ऐसे ही second row हो गया, third row हो गया, तो जो यह horizontal होते हैं, इनको हम row बोलते हैं और जो यह vertical होते हैं one by one, इनको हम बोलते हैं columns, अब यहाँ पे कुछ terms और भी use होते हैं हमारे corporate life के अंदर, जिसमें आप देख सकते हैं कि जो यह column होते हैं, इसी को यह entity भी बोलते हैं, entity या फिर fields, तो इस चीज़ को भी आप ध्यान लखिएगा, कि अगर वो बोलते हैं कि कि किसी एक fields को modify करना, update करना है, मतलब वो किसी एक column, particular column की बात कर रहे हैं, ऐसे ही यहाँ पे एक पूरा जो row है, वो बोला जाता है, एक record, यानि कि table के अंदर का जो एक row है, उसको हम records भी बोलते हैं, तो अगर आपको यह बोला गया, कि एक record को update करना है, मतलब पूरी एक row को update करना है, खेर वो update करने के लिए, जो भी हम condition उस करेंगे, सिर्फ उसी row पे यहाँ पे apply हो, ना कि पूरे पूरे table के ऊपर, तो यह सारा कुछ भी हम यहाँ पे देखते रहेंगे, तो I hope आपको यह clear हो गया, जो table होता है, और साथी साथ जो records होते है, row, column, entity, fields, यह सब क्या होते हैं, सारा कुछ आपको समझ में आ गया, तो लाइक करें, साथी साथ कोई भी doubt आता है in between, तो आप नीचे comment करें, चैनल को subscribe करना न बोले, मिलते हैं एक वीडियो में अत्तबते के लिए धर्निवाद,